एक तरफ इस लड़के की नौकरी जाने वाली है, ज़िंदगी समझो दांव पे लगी है, सारी लड़कियां इनसे दूर जा रही हैं जो कल तक इनके पास रहना चाहती थी। तो दूसरी तरफ एक माँ को दिखाया गया जो शहर की लड़की को पसंद तक नहीं करती थी, वो उससे अपने बेटे की शादी करवाना चाहती है। दोनों तरफ सस्पेंस काफ़ी गजब का है। आज हम लोग एक साथ दो सीरीज़ की ट्रेलर रिव्यू करेंगे। सबसे पहले तो आती है Takk सीरीज़, उसके बाद फिर आएगी Teekhi Chutney। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट। मैं एक की बात क्या करूं, मैं दोनों सीरीज़ को देखने के लिए एक्साइटेड हूं। अभी हम लोग फिलहाल Takk सीरीज़ की रिव्यू कर लेते हैं। तो इस सीरीज़ को 11 नवंबर को रिलीज़ की जाएगी Ullu के ऐप पर, और इस सीरीज़ में आप लोगों को हो सकता है दो या फिर तीन एपिसोड देखने को मिले। इस सीरीज़ के एपिसोड टू ने हम लोगों को थोड़ा डिसअपॉइंट किया, लेकिन कोई बात नहीं, इसके आगे के एपिसोड काफ़ी गजब के होंगे। स्टोरी भी सीरीज़ में आप लोगों को अच्छी देखने को मिलेगी, साथ साथ इस सीरीज़ में आप लोगों को सीन काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग Aaliya naaz के फैन हो तो एक बार सीरीज को चेकआउट कर लेना। सीरीज की स्टोरी की बात करें तो सीरीज की स्टोरी में हम लोगों को एक शैलेश नाम के लड़के को दिखाया गया था जो कल तक लड़कियों के बीच काफ़ी फेमस था। लड़कियां इनको गबरू जवान कह के बुलाती थी, लेकिन अब वही लड़कियां इनको नामर्द कह के बुला रही हैं। आखिर इनके साथ ऐसा क्यों हुआ, लड़कियां इनसे क्यों दूर जा रही है? अगर आप लोगों को जानना है तो सीरीज आप लोगों को ग्यारह नवंबर को देखनी होगी। अगर आप लोगों ने इस सीरीज का छोटा सा टीजर देखा है तो आप लोगों को अच्छे से पता होगा सीरीज सीन के मामले में डिसअपॉइंट नहीं करेगी। इसका पार्ट टू काफी गजब का होगा, तो एक बार इस सीरीज को तो भाई देखना बनता है। लेकिन रुक जाना, मैं रिव्यू लेकर आ जाऊंगा और बता दूंगा सीरीज किस लेवल तक गई है। अब बारी आती है Teekhi Chutney वेब सीरीज की। इस सीरीज का मैं ट्रेलर देखकर आ रहा हूं और लिटरली ट्रेलर मुझे काफी पसंद आया। पार्ट वन इसका अच्छा था, लेकिन पार्ट टू देख लेना धमाका करेगा। सीन का मुझे नहीं पता, लेकिन सीरीज की स्टोरी एक एक लोगों को पसंद आएगी। Ullu के ऐप पर इस तरह की स्टोरी हम लोगों ने शायद ही देखी है, तो भाई ये सीरीज यूनिक है तो देखना तो बनता ही है। इस सीरीज को आठ नवंबर को रिलीज की जा रही है Ullu के ऐप पर, और इस सीरीज में हो सकता है आप लोगों को तीन एपिसोड देखने को मिले। सीरीज की स्टोरी की बात करें तो सीरीज की स्टोरी में जिस लड़के की मां जिस लड़की को देखना पसंद नहीं करती थी उसे अपनी घर की बहू बना रही है, और जो घर की बहू बनने वाली है वो अपने होने वाले ससुर जी पर लाइन मार रही है, उनके साथ सीन बनाना चाहती है, जन्नत देखना चाहती है। आखिर सीरीज में आगे क्या होगा, सीरीज की एक्ट्रेस यहाँ पे क्या करेंगी, होने वाले ससुर जी यहाँ पे क्या करेंगे, अगर आप लोगों को जानना है तो सीरीज आपको देखनी होगी। बस हम लोगों को सीरीज में देखना यह है ससुर जी की अंतरात्मा कब तक नहीं डगमगाएगी। जब डगमगा जाएगी भाई देख लेना, मजा देते जाएगी। तो बस जैसे ही सीरीज रिलीज होती है मैं रिव्यू लेकर आपके सामने पहुंच जाऊंगा और बता दूंगा सीन के मामले में और स्टोरी के मामले में सीरीज कैसी बनी है। तो इसी के साथ मैं चलता हूं।